तो लॉजिक गेट बेसिकली आपका कौन कौन एग्जाम में बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो लॉजिक गेट आपका क्लास 12 में भी इंपॉर्टेंट है, आज यदि कोई इंजीनियरिंग के स्टूडेंट है तो उसके लिए भी इंपॉर्टेंट है, और कोई डिप्लोमा के स्टूडेंट है तो उसके लिए भी क्या है, इंपॉर्टेंट है। तो लॉजिक गेट के बारे में आप लोगों को क्या करना है, जानना है। तो लॉजिक गेट बेसिकली किसको बोलते हैं, तो सबसे पहले हम लोग स्टूडेंट्स पहले कुछ इंट्रोडक्शन देते हैं कि लॉजिक गेट किसको बोलते हैं। तो लॉजिक गेट उस तरह के डिवाइस को बोलेंगे जिसमें हम लोग बेसिकली कुछ लॉजिकली इनपुट देंगे, उसके कॉरस्पॉन्डिंग मेरे को क्या मिलेगा, आउटपुट मिलेगा, उसको हम लोग स्टूडेंट क्या बोलेंगे, लॉजिक गेट बोलेंगे। ठीक है स्टूडेंट, तो आपका हेडिंग रहेगा आज का लॉजिक गेट। ठीक है स्टूडेंट्स, आपका हेडिंग रहेगा क्या रहेगा, लॉजिक गेट रहेगा। अब स्टूडेंट देखिए आपका हेडिंग रहेगा, आपका क्या रहेगा स्टूडेंट, लॉजिक गेट। ठीक है स्टूडेंट, अब हेडिंग क्या रहेगा, लॉजिक, हेडिंग क्या रहेगा आपका, लॉजिक गेट। ठीक है, ठीक है स्टूडेंट, क्या रहेगा हेडिंग आपका, लॉजिक गेट रहेगा। अब देखिए लॉजिक गेट किसको बोलते हैं, लॉजिक गेट किसको बोलेंगे स्टूडेंट। सबसे पहले देखते हैं कि लॉजिक गेट किसको बोलेंगे। लॉजिक गेट उस तरह के डिवाइस को बोलेंगे जिसमें हम लोग बेसिकली कुछ इनपुट देंगे, उसके कॉरस्पॉन्डिंग मेरे को आउटपुट मिलेगा, उसको क्या बोलेंगे, लॉजिक गेट बोलेंगे। ठीक है स्टूडेंट, अब देखिए लॉजिक गेट बेसिकली कितने तरह के होते हैं। तो लॉजिक गेट बेसिकली जो होता है वो क्या होता है, लॉजिक गेट बेसिकली जो होता है वो क्या होता है, तीन तरह का होता है। एक होता है आपका, एक क्या होता है स्टूडेंट, बेसिक, बेसिक क्या होता है, बेसिक गेट होता है। एक क्या होता है स्टूडेंट, एक क्या होता है आपका students, basic, basic, basic gate होता है। क्या होता है आपका, बेसिक गेट्स होता है। एक होता है आपका, एक क्या होता है स्टूडेंट, यूनि, यूनिवर्सल गेट्स होता है। और एक क्या होता है स्टूडेंट, स्पेशल Special types of student, एक क्या होता है आपका बेसिक गेट होता है, एक क्या होता है यूनिवर्सल गेट होता है, और एक क्या होता है स्पेशल टाइप्स ऑफ गेट होता है। अब स्टूडेंट बेसिक गेट में कौन कौन सा आएगा? बेसिक गेट में आपका आएगा और, और कौन आएगा आपका एंड, और कौन आएगा आपका नॉट आएगा। स्टूडेंट कौन कौन सा आएगा आपका? और आएगा, एंड आएगा, और आपका कौन सा आएगा? नॉट आएगा। ये सब आपका कौन सा गेट में आएगा? ये सब आपका क्या आएगा? बेसिक गेट में आएगा। ठीक है, यूनिवर्सल गेट में कौन सा आएगा स्टूडेंट? यूनिवर्सल गेट में कौन सा आएगा आपका? तो यूनिवर्सल गेट में आपका आएगा नॉर गेट, और आपका क्या होगा, और आपका क्या होगा? नॉर होगा, और स्टूडेंट क्या होगा? नॉर और क्या होगा आपका? नैंड होगा। इसका मतलब यूनिवर्सल गेट में कौन होगा? नॉर और नैंड होगा। और स्पेशल टाइप्स ऑफ गेट में कौन सा होगा student? Special types of gate में आपका हो जाएगा आपका एक्स और गेट, और आपका क्या हो जाएगा स्टूडेंट? एक्स नॉर गेट हो जाएगा। इसका मतलब लॉजिक गेट किसको बोलते हैं? लॉजिक गेट उस तरह के डिवाइस को बोलेंगे जिसमें बेसिकली कुछ इनपुट देंगे, उसके कॉरस्पॉन्डिंग मेरे का आउटपुट मिलेगा, उसको क्या बोलेंगे स्टूडेंट? लॉजिक गेट बोलेंगे। तो लॉजिक गेट आपका बेसिक टाइप्स ऑफ गेट होता है, एक होता है आपका यूनिवर्सल गेट होता है, एक आपका क्या होता है स्पेशल टाइप्स ऑफ गेट होता है। तो बेसिक गेट किसको बोलेंगे? तो बेसिक गेट बोलेंगे और गेट को, उसके बाद किसको बोलेंगे? नैंड गेट को, सॉरी एंड गेट को बोलेंगे, और किसको बोलेंगे? नॉट गेट को बोलेंगे। ठीक है, उसके बाद आपका यूनिवर्सल गेट किसको बोलेंगे? तो यूनिवर्सल गेट आपका हो जाएगा नॉर, और क्या हो जाएगा? NAND. Special types of gate कौन सा हो जाएगा? एक्सक्लूसिव और, और क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स? एक्सक्लूसिव नॉर हो जाएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, यहाँ तक कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब एक एक करके हम लोग क्या करते हैं, डिस्कशन करते हैं कि आपका और गेट किसको बोलते हैं स्टूडेंट। तो और गेट किसको बोलेंगे? तो और गेट आपका क्या होगा? तो आपको लिखना है यहाँ पर स्टूडेंट और गेट, क्या लिखना है? और गेट। तो सबसे पहले और गेट का आपका ट्रुथ टेबल और सर्किट डायग्राम और सिंबल को जानना जरूरी है। इसका मतलब है और गेट का सिंबल क्या होगा स्टूडेंट? तो और गेट का जो सिंबल होगा वो करके होगा, आपको लिखना है ये आपका क्या होता है, और गेट का क्या होता है, सिंबल होता है। ये आपका और गेट का सिंबल होगा स्टूडेंट्स, ये आपका ए है, ये आपका क्या, ठीक है स्टूडेंट्स ध्यान से समझने का कोशिश करिए। ये आपका क्या है, और गेट है। तो और गेट का जो आउटपुट होगा वो क्या होगा, ए प्लस क्या होगा, बी होगा। ठीक है, ये कौन सा सिंबल है, और गेट का सिंबल है। तो और गेट का जो एक्सप्रेशन होगा वो क्या होगा, ए प्लस क्या होगा, बी होगा। अब स्टूडेंट ध्यान दीजिए कि और गेट में बेसिकली हम लोग कितने इनपुट दे रहे हैं, दो इनपुट दे रहे हैं, आउटपुट क्या है आपका एक है। तो इसका बुलियन एक्सप्रेशन जो होगा वो y इक्वल टू क्या होगा, a प्लस क्या होगा, b होगा। ए बी आपका क्या इनपुट है और y आपका क्या है, आउटपुट है। तो बेसिकली हम लोग कितने इनपुट लिए हैं स्टूडेंट, दो इनपुट लिए हैं। तो दो इनपुट को कितने तरीका से लिख सकते हैं हम लोग, लॉजिक गेट में लॉजिकली इनपुट देंगे तो लॉजिकली जो इनपुट होगा वो क्या होगा, जीरो और क्या होगा, वन होगा। इसका मतलब है कि हम लोग ए पर यदि जीरो रखते हैं और बी पर भी जीरो रखते हैं तो मेरा आउटपुट क्या होगा उसको हम लोग समझेंगे अभी थोड़ा देर के बाद। इसका मतलब है इसका ट्रूथ टेबल क्या होगा, इसका ट्रूथ टेबल क्या होगा स्टूडेंट, इसका मतलब इसका ट्रूथ टेबल क्या होगा। तो यदि स्टूडेंट्स हम ए यहाँ पर देंगे, यहाँ पर बी देंगे और मेरे को आउटपुट वाई निकालना है तो हम y को कैसे निकालेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स ए और बी है, ठीक है, दो इनपुट है, तो दो इनपुट को कैसे लिख सकते हैं, दो इनपुट को कितने तरीका से लिख सकते हैं, तो दो इनपुट को हम लोग चार तरीका से लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं, यहाँ पर जीरो लिख सकते हैं, यहाँ पर जीरो लिख सकते हैं, यहाँ पर जीरो लिख सकते हैं, यहाँ पर वन लिख सकते हैं, यहाँ पर वन लिख सकते हैं, यहाँ पर जीरो लिख सकते हैं और यहाँ पर वन और वन लिख सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट, इसका आउटपुट क्या होगा। अब बेसिकली इसका आउटपुट को समझाने के लिए एक सर्किट डायग्राम हम ड्रॉ कर रहे हैं, और सर्किट डायग्राम से आपको ज़्यादा समझ में आएगा। तो स्टूडेंट आप ध्यान से समझने का कोशिश करिए इसका सर्किट डायग्राम क्या होगा। आपका यह एक स्विच यहाँ पर लगा रहे हैं, ठीक है स्टूडेंट, एक स्विच हम लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पर लगा रहे हैं, और ये स्विच को क्या कर रहे हैं क्लोज कर रहे हैं यहाँ से, और यहाँ से एक वो सर्किट डायग्राम बना रहे हैं इस तरह करके, और यहाँ पर हम लोग क्या कर रहे हैं बल्ब लगा दे रहे हैं और ये कनेक्टेड कर रहे हैं, ये आपका कनेक्शन है, और यहाँ से हम लोग क्या कर रहे हैं एक बैटरी लगा रहे हैं, ठीक है स्टूडेंट। अब आपको ज़्यादा समझ में आएगा। यहाँ पर प्लस रखते हैं, यहाँ पर माइनस रखते हैं, ठीक है, यहाँ पर भी है, यहाँ पर करंट हम लोग कंसीडर करते हैं आई, ये स्विच आपका ए है और ये आपका स्विच क्या है। अब देखिए स्टूडेंट, यदि बल्ब ग्लो करेंगे तो आपका आउटपुट मिलेगा, और यदि बल्ब ग्लो नहीं करेगा तो आपका आउटपुट नहीं मिलेगा। इसका मतलब है इसको बल्ब कंसीडर करते हैं, ठीक है। अब देखिए स्टूडेंट, ए आपका जीरो है, हम लोग क्या कर रहे हैं ए पर जीरो दे रहे हैं। तो यदि केस नंबर वन, यदि ए यदि स्टूडेंट जीरो देंगे और बी भी आपका क्या हो जाएगा, ए आपका जीरो और बी भी आपका जीरो है, इसका मतलब है ए स्विच भी आपका क्या हो जाएगा ऑफ हो जाएगा, और बी भी स्विच आपका क्या हो जाएगा ऑफ हो जाएगा। जब ए और बी दोनों स्विच आपका क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स ऑफ हो जाएगा, तो यदि ए स्विच ऑफ बी भी स्विच ऑफ, तो क्या यहाँ का करंट यहाँ का करंट यहाँ पर पहुंच पाएगा? नहीं पहुंच पाएगा, क्योंकि ए पर भी आप जीरो दे रहे हैं, बी पर आप जीरो दे रहे हैं, इसका मतलब ए भी स्विच आपका ऑफ है और बी भी स्विच आपका क्या है ऑफ है। और जब ए और बी दोनों स्विच ऑफ होगा तो यहाँ का करंट यहाँ का करंट यहाँ पर पहुंच नहीं पाएगा और ये वाला बल्ब ग्लो नहीं कर पाएगा। इसका मतलब जब ये ग्लो नहीं कर पाएगा तो इसका आउटपुट क्या शो करेगा, वाई क्या शो करेगा, वाई आपका क्या शो करेगा, जीरो शो करेगा। इसका मतलब स्टूडेंट जब आप इनपुट जीरो जीरो दोगे तो और गेट में आपका आउटपुट क्या होगा, जीरो होगा, ठीक है स्टूडेंट। नेक्स्ट केस में आप देखो, जब आप जब आप ए को आप क्या कर रहे हो, ए को आप क्या कर रहे हो जीरो कंसीडर कर रहे हो, और बी को यहाँ पर क्या कंसीडर कर रहे हो वन कंसीडर करो, तो ए आपका क्या हो जाएगा ऑफ हो जाएगा और बी आपका क्या हो जाएगा, ऑन हो जाएगा स्टूडेंट। इसका मतलब स्विच देखो ये बी आपका क्या हो जाएगा स्टूडेंट, ऑन हो जाएगा। जब ये ऑन हो जाएगा तो जब ये ऑन हो जाएगा तो ये वाला करंट किस पाथ से फ्लो कर जाएंगे, बी के पाथ से फ्लो करके इस बल्ब को क्या करेंगे, ग्लो करवा देंगे। इसका मतलब बल्ब आपका क्या हो जाएगा, ऑन हो जाएगा, बल्ब जलने लगेगा। इसका मतलब वाई आपको क्या मिलेगा, इस केस में आपका वन मिलेगा। इसका मतलब हम बोल सकते हैं कि ये क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, ठीक है। दूसरे केस में भी आपको वन मिला। तीसरे केस में स्टूडेंट देखिए, जब आप ए वन दोगे और बी जीरो दोगे तो सिमिलर स्टाइल में क्या हो जाएगा, ए आपका ऑन हो जाएगा, अब बी आपका क्या हो जाएगा, ऑफ हो जाएगा। जब ए आपका ऑन हो जाएगा और बी आपका ऑफ हो जाएगा तो आपको आउटपुट क्या मिलेगा, वन मिलेगा, सिमिलर स्टाइल में, सिमिलर स्टाइल में। अब स्टूडेंट ए भी आपका यदि वन हो जाए और बी भी आपका वन हो जाए तो आपको क्या मिलेगा, तब आपको क्या मिलेगा, तब भी आपको आउटपुट मिलेगा। देखिए स्टूडेंट्स ध्यान दीजिए, यदि आप यहाँ पर एक स्विच लगाए हो और ये आपका स्विच है और ये आपका स्विच है और ये आपका स्विच है और आपका ये आपका क्या है, कनेक्शन है, ठीक है स्टूडेंट। अब देखिए आप दोनों इनपुट में क्या कर रहे हैं, वन वन दे रहे हैं, दोनों इनपुट में क्या कर रहे हैं, वन वन दे रहे हैं। इसका मतलब स्टूडेंट्स आपका क्या हो रहा है, ये आपका ए है और ये आपका क्या है, बी है, तो ये भी स्विच ऑन हो रहा है, ये भी स्विच ऑन हो रहा है। ए आपका क्या हो जा रहा है आपका, ए आपका वन है और बी भी आपका क्या है, वन है। और ये यहाँ पर आप क्या कर रहे हो, यहाँ पर आप बल्ब लगा रहे हो। इसका मतलब है देखिए स्टूडेंट, ये वाला कनेक्शन और ये वाला कनेक्शन, और यहाँ पर आप कोई बल्ब लगा दे रहे हो, इसका मतलब है ये बल्ब लगा रहे हो तो क्या होगा, दोनों स्विच ऑन हो गया। इसका मतलब यहाँ का करंट क्या हो जाएगा, यहाँ पर पहुँच जाएगा, और जब यहाँ का करंट वहाँ पर पहुँच जाएगा तो आपका आउटपुट क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। इसका मतलब जब वन वन दोगे तो पर भी आपका क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। इसका मतलब आपका स्टूडेंट्स आपको ये यदि पूछे कि और गेट का सिंबल क्या है, तो और गेट का ये सिंबल है। और गेट का ट्रूथ टेबल क्या है, तो ये और गेट का ट्रूथ टेबल है। और गेट का बुलियन एक्सप्रेशन क्या है, ए प्लस बी है। और गेट का सर्किट डायग्राम क्या है, तो इस तरह सर्किट बना के चार गो केस बनेगा और चारों केस का क्या करना है आपको लिखना है। तो आप क्या करोगे, इजी से समझ पाओगे कि और गेट का आउटपुट क्या होगा स्टूडेंट। इसका मतलब ए और बी यदि हम लोग देंगे इनपुट तो उसके क्रॉसपॉन्डिंग मेरे को क्या मिलेगा, आउटपुट मिलेगा। तो स्टूडेंट्स आपको इतना नहीं करना है, आपको बेसिकली याद रखना है कि और गेट का डिफिनेशन क्या है। If any one input is high, यदि एक भी इनपुट यदि हाई हो जाएगा या वन हो जाएगा तो आपको क्या मिलेगा, आउटपुट मिलेगा, अदरवाइज आपको क्या मिलेगा, आउटपुट नहीं मिलेगा। स्टूडेंट आप ध्यान दीजिए यहाँ पर, यदि ए भी आपका वन है और बी भी आपका वन है, या if any one input is high, माने एक भी इनपुट यदि वन होगा तो आप क्या कर सकते हो, आउटपुट आप वन लिख सकते हो। इसका मतलब और गेट का ये कंडीशन है कि यदि एक इनपुट हाई हो जाए तो आपको आउटपुट मिलेगा, और यदि दोनों इनपुट आपका लो हो जाए तो आपका आउटपुट नहीं मिलेगा। इसका मतलब आउटपुट तभी नहीं मिलेगा जब ऑल कंडीशन आर ऑफ, मतलब बहुत सभी कंडीशन क्या हो, ऑफ हो जाए तो आपको आउटपुट नहीं मिलेगा, और यदि एक भी कंडीशन यदि ऑन हो जाए तो आपको आउटपुट क्या होगा, मिलेगा। और गेट का यही डिफिनेशन है। तो और गेट का ट्रूथ टेबल जो स्टूडेंट होगा, जीरो जीरो देंगे तो जीरो मिलेगा, जीरो वन देंगे तो वन मिलेगा, वन जीरो देंगे तो क्या होगा, वन होगा, और वन वन देंगे तो क्या होगा, वन होगा। ये आपका और गेट का आपका क्या है, truth table, circuit diagram और आपका क्या है सिंबल है, इतना आपको याद रखना है तो आपका और गेट क्या हो जाएगा स्टूडेंट, कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद स्टूडेंट्स हम इस पॉइंट पे आते हैं कि एंड गेट का क्या होगा, एंड गेट किसको बोलते हैं और एंड गेट का आपका circuit diagram, truth table, Boolean expression क्या होगा। तो एंड गेट किसको बोलेंगे, तो स्टूडेंट्स आपको यदि बोले कि एंड गेट को डायग्राम को प्लॉटिंग करो तो आपका ये स्टूडेंट क्या हो जाएगा, आपका एंड गेट होगा। तो एंड गेट में दो इनपुट दे रहे हैं स्टूडेंट्स, ए और बी हो रहा है, इसका आउटपुट क्या होगा, और गेट में एडिशन होता है, इसमें क्या होता है स्टूडेंट्स, मल्टीप्लिकेशन होता है, दो इनपुट का क्या होता है, मल्टीप्लिकेशन होता है। तो आपको सिंबल याद रखना है, ये जो सिंबल होगा वो क्या होगा, आपका एंड गेट का होगा। ठीक है स्टूडेंट्स, अब देखिए यहाँ पर बेसिकली कितने इनपुट है, दो इनपुट है, आउटपुट कितने हैं, बेसिकली वन आउटपुट है। इसका मतलब इसका ट्रूथ टेबल को डिजाइन करने के लिए बोला जाए तो आप स्टूडेंट्स यहाँ पर ए लिखोगे, यहाँ पर क्या लिखोगे, बी लिखोगे, और ये आपका क्या हो जाएगा, वाई हो जाएगा। तो ये वाला जो साइड होगा वो आपका क्या होगा स्टूडेंट, इनपुट होगा। ये वाला जो साइड होगा वो क्या होगा आपका इनपुट होगा, और इधर वाला जो साइड होगा वो आपका क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, आउटपुट होगा। इधर वाला जो साइड होगा वो क्या होगा, आउटपुट होगा। ठीक है स्टूडेंट्स, ये क्या होगा आपका आउटपुट होगा। ठीक है स्टूडेंट्स, अब देखिए ध्यान से समझने का कोशिश करिए। यदि ए आप, यदि ए आप यहाँ पर जीरो दो, ए यहाँ पर क्या दो जीरो, और बी भी आप क्या दे दो, जीरो दे दो स्टूडेंट। इसका मतलब ए आप जीरो दे दिए हो और बी आप क्या किए हो, जीरो दे दिए हो। यदि ए जीरो और बी भी जीरो, अब देखो यहाँ पर, यहाँ पर हम लोग लिख रहे हैं, यहाँ पर हम लोग लिख रहे हैं जीरो और यहाँ पर लिख रहे हैं वन, ये स्टूडेंट क्या है, जीरो है और ये भी क्या है, जीरो है। ठीक है, और यहाँ पर यदि वन दे रहे हैं, यहाँ पर जीरो दे रहे हैं और यहाँ पर वन दे रहे हैं, यहाँ पर वन दे रहे हैं, तो आपको आउटपुट क्या मिलेगा, आप ध्यान से कोशिश करिए कि इसका आउटपुट क्या होने जा रहा है। ठीक है, तो जब जीरो जीरो देंगे, जब जीरो जीरो देंगे तो आपका एंड गेट में आउटपुट क्या होगा, जब जीरो जीरो देंगे तो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। जब जीरो वन देंगे तो पर भी जीरो होगा, जब वन जीरो देंगे तो पर भी जीरो होगा, जब वन वन देंगे तो क्या होगा, वन होगा। इसका मतलब है सिंपल यह मल्टीप्लाई का कॉन्सेप्ट भी याद रख लोगे, जीरो जीरो को मल्टीप्लाई करोगे तो जीरो मिलेगा, जीरो वन को मल्टीप्लाई करोगे तो जीरो होगा, वन जीरो को मल्टीप्लाई करोगे तो जीरो होगा, वन वन को मल्टीप्लाई करोगे तो वन होगा। इसका मतलब स्टूडेंट्स और गेट, और गेट में क्या हो रहा था, एक भी इनपुट हाई हो रहा था तो आपको आउटपुट क्या मिल रहा था, हाई मिल रहा था। बट एंड गेट में ऐसा नहीं है, एंड गेट में आपको आउटपुट लेने के लिए दोनों इनपुट का कंडीशन को क्या होना पड़ेगा, हाई होना पड़ेगा। इसका मतलब इसका डिफिनेशन होगा, if both input are high then output is high, if any one input is low then output is low. इसका मतलब एक भी इनपुट यदि लो होगा तो आपका आउटपुट क्या होगा, लो होगा। इसमें आउटपुट को यदि हाई करना है तो दोनों इनपुट को क्या करना होगा, हाई करना होगा, तभी जाके आपका क्या होगा, आउटपुट हाई होगा। इसका मतलब स्टूडेंट जब जीरो जीरो दोगे तो क्या होगा, जीरो होगा, जब जीरो वन दोगे तो क्या होगा, जीरो होगा, जब वन जीरो दोगे तो क्या होगा, जीरो होगा, और जब वन वन दोगे तो क्या होगा, वन होगा। इसका मतलब है एंड गेट का जो डिफिनेशन है, जब if both input is high then output is high, ठीक है स्टूडेंट। तो आपसे पूछेगा कि एंड गेट का सिंबल क्या होता है, एंड गेट का बुलियन एक्सप्रेशन क्या होता है, एंड गेट का ट्रूथ टेबल क्या होता है। तो ये आपका क्या हो गया स्टूडेंट, ट्रूथ टेबल हो गया, ठीक है, एंड गेट का ट्रूथ टेबल हो गया। यदि आपसे कोई पूछे कि एंड गेट का सर्किट डायग्राम क्या होगा, कंपटीशन में ये भी पूछा जा सकता है, ये भी पूछा जा सकता है, इसका बुलियन एक्सप्रेशन भी पूछा जा सकता है और इसका सर्किट डायग्राम भी पूछा जा सकता है। तो एंड गेट का सर्किट डायग्राम आपका कैसा होगा, तो आप स्टूडेंट एंड गेट का सर्किट डायग्राम को यदि बनाना चाहते हैं तो आप बना सकते हो एंड गेट का सर्किट डायग्राम किस तरह होगा। अब देखिए स्टूडेंट्स, अब हम लोग ये सर्किट डायग्राम है, ठीक है। जब आपका वन देंगे तो स्विच आपका क्या होगा, ऑन होगा, और जब जीरो देंगे तो स्विच आपका क्या हो जाएगा, ऑफ हो जाएगा। इसका मतलब स्टूडेंट पहले केस में देखिए ए जीरो बी भी जीरो, तो क्या हो जाएगा, ए भी ऑफ हो जाएगा। ए यदि हम लोग स्टूडेंट्स ए आपको जीरो देते हैं और बी भी आपको जीरो देते हैं, इसका मतलब क्या हो जाएगा, स्विच क्या हो जाएगा, ऑफ हो जाएगा। और जब स्विच ऑफ हो जाएगा तो क्या बल्ब जलेगा, इसका मतलब बल्ब ग्लो नहीं करेगा, बल्ब ग्लो नहीं करेगा, बल्ब ग्लो नहीं करेगा, तो आउटपुट क्या लेंगे, जीरो लेंगे। और जब आउटपुट जीरो लेंगे तो इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, वाई आपका क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा स्टूडेंट, वाई आपका क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, वाई आपका क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब स्टूडेंट देखिए यदि ए जीरो देंगे और बी वन देंगे, यदि एक भी स्विच यहाँ पर ऑन होगा तो आपका यहाँ का करंट यहाँ पर पहुंच नहीं पाएगा, इसका मतलब आउटपुट आपका क्या करेगा, सो जीरो करेगा। और यदि दोनों स्विच ऑन होगा तभी जाके यहाँ का करंट यहाँ पर पहुंच पाएगा, अदरवाइज एक भी स्विच ऑफ रहेगा तो आपका करंट यहाँ का करंट वहां पर नहीं पहुंच पाएगा, और जब यहाँ का करंट वहां पर नहीं पहुंच पाएगा तो आपका आउटपुट क्या होगा, जीरो होगा। इसका मतलब है कि जब आप दोनों इनपुट को वन वन दोगे तभी जाके आपका आउटपुट मिलेगा, और यदि एक भी इनपुट वन देते हो तो आपको आउटपुट नहीं मिलेगा। इसका मतलब ये आपका सर्किट डायग्राम हो गया स्टूडेंट्स, और ये आपका क्या हो गया, ट्रूथ टेबल हो गया, ठीक है। तो आप एंड गेट को भी समझ चुके हैं। अब आपका नेक्स्ट आता है आपका नॉट गेट। नेक्स्ट क्या आता है स्टूडेंट, नॉट गेट। तो नॉट गेट क्या करेगा, नॉट गेट कुछ नहीं करता है, जस्ट क्या करता है, ये इन्वर्टर की तरह काम करेगा। जो इनपुट दोगे उसको क्या करेगा, उल्टा करके शो करेगा। इसका मतलब है, इसका मतलब है कि ये आपका क्या होता है, ये आपका क्या होता है, नॉट गेट का ये इनपुट है और ये आपका क्या है, आउटपुट है। इसका मतलब है जो इनपुट देंगे उसको कंप्लीमेंट करके दिखाएगा। तो ये आपका क्या हो जाएगा, आपका स्टूडेंट इनपुट होगा, और ये आपका क्या होगा।
आउटपुट होगा। यदि स्टूडेंट्स यहाँ पर ए देंगे और यहाँ पर क्या लिखेंगे वाई, और वाई इक्वल टू क्या होगा, ए का क्या होगा स्टूडेंट, कॉम्प्लीमेंट होगा। तो अब देखिए यहाँ पर यदि हम लोग जीरो देंगे तो मेरे को क्या मिलेगा वन, और यदि हम वन देंगे तो मेरे को क्या मिलेगा जीरो। इसका मतलब जो भी इनपुट देंगे उसको क्या करेगा, कॉम्प्लीमेंट करके शो करेगा। तो ये आपका क्या हो गया, नॉट गेट का सिंबल हो गया, नॉट गेट का ट्रूथ टेबल हो गया। और नॉट गेट का यदि बुलियन एक्सप्रेशन पूछे स्टूडेंट तो Boolean expression y equal to क्या हो जाएगा, ए का क्या हो जाएगा, कैप हो जाएगा। इसका मतलब इसका यदि सर्किट डायग्राम भी पूछे तो सर्किट डायग्राम आप कुछ इस तरह बना सकते हैं। एक सर्किट डायग्राम आप अब देखिए स्टूडेंट्स, यदि हम लोग जीरो देंगे तो स्विच क्या होगा, ऑफ होगा। और जब स्विच ऑफ हो जाएगा तो यहाँ का करंट कहाँ चल जाएगा, यहाँ पर चल जाएगा। इसका मतलब बल्ब को क्या करेगा, जलवा देगा, ठीक है। और यदि वन देंगे तो ये सर्किट पाथ क्या हो जाएगा, शॉर्ट हो जाएगा। और शॉर्ट हो जाएगा तो करंट शॉर्ट पाथ में फ्लो करना पसंद करता है, तो इस पाथ से फ्लो कर जाएगा। इसका मतलब वहां पर बल्ब क्या होगा, जलेगा नहीं। इसका मतलब आपका आउटपुट क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो स्टूडेंट ये आपका क्या हो गया, नॉट गेट हो गया। ये आपका क्या हो गया, नॉट गेट हो गया। तो ये भी आपको ध्यान देना है कि इसको हम लोग क्या बोलते हैं, नॉट गेट बोलते हैं। उसके बाद अब स्टूडेंट्स आता है यूनिवर्सल गेट। अब बेसिकली आपको यूनिवर्सल गेट के बारे में समझना है, तो यूनिवर्सल गेट किसको बोलते हैं, तो यूनिवर्सल गेट स्टूडेंट्स ध्यान दीजिए, यूनिवर्सल गेट किसको बोलते हैं, तो स्टूडेंट्स यूनिवर्सल गेट उस तरह के गेट को बोलेंगे जो आप जिस गेट का हेल्प लेके दूसरे गेट का इंप्लीमेंट कर सकते हैं, दूसरे गेट का डिजाइनिंग कर सकते हैं, उसी को हम लोग क्या बोलेंगे स्टूडेंट्स, उसी को क्या बोलेंगे हम लोग, यूनिवर्सल गेट बोलेंगे। तो आपका नैंड गेट और जो नॉर गेट होता है वो क्या होता है, यूनिवर्सल गेट होता है। नैंड गेट और नॉर गेट क्या होता है, यूनिवर्सल गेट होता है, ठीक है स्टूडेंट। नैंड गेट और नॉर गेट क्या होता है, यूनिवर्सल गेट होता है, ठीक है। यूनिवर्सल गेट क्यों बोलेंगे, क्योंकि दूसरे गेट का डिजाइनिंग कर सकते हैं इस गेट का हेल्प लेके, इसीलिए इसको क्या बोलेंगे, यूनिवर्सल गेट बोलेंगे, ठीक है। अब हम लोग नैंड गेट और नॉर गेट का थोड़ा, थोड़ा सा <coughs> कॉन्सेप्ट को जानते हैं कि यूनिवर्सल गेट किसको बोलते हैं। यूनिवर्सल गेट में आपका आ जाएगा आपका नैंड गेट। ये नैंड गेट बेसिकली दो गेट से बना हुआ है स्टूडेंट्स, एक होता है आपका एंड और एक होता है प्लस क्या होता है नॉट. तो जो दो गेट से बना है उसी को क्या बोलते हैं, यूनिवर्सल गेट बोलते हैं। तो यूनिवर्सल गेट नैंड गेट जो है वो एंड प्लस नॉट गेट से बना हुआ है। तो स्टूडेंट्स आपको बता चुके हैं कि एंड गेट का जो आपका सिंबल होगा वो कुछ इस तरह करके होगा। यहाँ पर जो इनपुट दोगे, ये मान लेते हैं कि ए और बी है, ये आपका ए है, ये आपका क्या बी है, तो ये आपका एंड गेट है, तो ये क्या हो जाएगा, ए इंटू बी हो जाएगा। और इसको यदि नॉट गेट के थ्रू पास करवाओगे, नॉट गेट के थ्रू पास करवाओगे, ये क्या हो जाएगा आपका, और बी का क्या हो जाएगा, कॉम्प्लीमेंट हो जाएगा स्टूडेंट। इसका मतलब इसका डायग्राम को यदि आप प्लॉटिंग करना चाहते हो, ये आपका हो जाएगा, ये हो जाएगा, क्या हो जाएगा, ये आपका ए हो जाएगा, ये आपका क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, यहाँ पर क्या बी मल्टीप्लाई हो जाएगा। इसी को क्या बोलेंगे, नैंड गेट बोलेंगे। तो आप इसको लिख सकते हैं या तो स्टूडेंट इसको लिख सकते हैं। ये आपका क्या हो गया, नैंड गेट हो गया, ठीक है। अब आपका ट्रूथ टेबल लिखना है नैंड गेट का, तो आप यहाँ पर ए लिखो, यहाँ पर आप क्या लिखो, बी लिखो, और यहाँ पर आप क्या लिखो, वाई लिखो, और आपको क्या करना है, इस तरह लिखना है। ये जीरो जीरो दोगे, ये क्या होगा, जीरो वन होगा, ये वन जीरो होगा, और ये क्या हो जाएगा स्टूडेंट, वन वन हो जाएगा, ठीक है। जब स्टूडेंट्स यहाँ पर जीरो जीरो दोगे तो एंड गेट में क्या होता है, यदि if any one input is low then output क्या होता है, लो होता है। फिर हम लोग क्या करें, एंड गेट को किससे पास करवा रहे हैं, नॉट गेट से पास करवा रहे हैं, तो वो क्या करेगा, जस्ट कंप्लीमेंट कर देगा। तो यदि आपका ये एंड गेट के थ्रू पास करता है तो आपका आउटपुट क्या हो जाएगा, जीरो, यहाँ पर भी जीरो, यहाँ पर भी जीरो, और यहाँ पर क्या होगा, वन होगा। बट आपको वाई नैंड का आउटपुट लिखना है। नैंड का मतलब क्या होता है, एंड का क्या होता है, जस्ट कंप्लीमेंट होता है। तो जो जीरो मिल रहा था उसमें क्या मिलेगा, वन, तो यहाँ पर मिलेगा वन, यहाँ पर मिलेगा वन, और यहाँ पर क्या मिलेगा, जीरो। तो आप बोल सकते हो कि नैंड गेट का आउटपुट तभी मिलेगा जब if any one input is क्या हो, लो हो। यदि एक भी इनपुट लो हो जाएगा तो नैंड गेट का आउटपुट क्या हो जाएगा, हाई हो जाएगा। अदरवाइज यदि both input is high then output जो होगा वो नैंड गेट का वो क्या होगा, जीरो होगा। तो ये आपका क्या हो गया, नैंड गेट का क्या हो गया स्टूडेंट, ये नैंड गेट का आपका क्या हो गया, नैंड गेट का आपका आउटपुट हो गया, नैंड गेट का क्या हो गया, आउटपुट हो गया, ठीक है। अब आपसे पूछेगा कि नॉर गेट का आपका आउटपुट क्या होगा, नॉर गेट का आपका आउटपुट क्या होगा। तो नॉर गेट भी बेसिकली दो गेट से बना हुआ है, एक आपका स्टूडेंट क्या होगा और, और प्लस क्या हो जाएगा नॉट. तो जो दो गेट के कॉम्बिनेशन से बना हुआ है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, यूनिवर्सल गेट बोलते हैं। तो और गेट का जो सिंबल होगा वो स्टूडेंट क्या होगा, ये आपका क्या हो जाएगा, इस तरह करके जो लिखेंगे ये क्या हो जाएगा आपका और गेट हो जाएगा। ये आपका स्टूडेंट क्या, ये आपका क्या है, बी है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा स्टूडेंट, ए प्लस क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, प्लस क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। अब इसको हम लोग किससे पास करवा रहे हैं, इसको हम लोग किससे पास करवा रहे हैं, इसको हम लोग पास करवा रहे हैं नॉट गेट से। क्या हो जाएगा, प्लस बी का क्या हो जाएगा, कैप हो जाएगा। ए प्लस बी का क्या हो जाएगा, कैप हो जाएगा। ए प्लस बी का क्या हो जाएगा, कैप हो जाएगा स्टूडेंट। अब देखिए ध्यान से समझने का कोशिश करिए, ए और बी है। अब हम लोग क्या करते हैं, ट्रूथ टेबल लिखते हैं।
ट्रूथ टेबल को यदि लिखने का कोशिश करेंगे क्या हो जाएगा, देखिए tables को लिखेंगे तो यहाँ पर हम लोग ए देते हैं और बी देते हैं, यहाँ पर वाई देते हैं, यहाँ पर वाई और लिखते हैं मतलब और गेट का आउटपुट, और यहाँ पर क्या लिखते हैं, नॉर लिखते हैं। तो आपको समझने में दिक्कत नहीं होगा, हम एक दूसरे को रिलेट करके बता रहे हैं। यहाँ पर जीरो जीरो है, यहाँ पर क्या हो जाएगा, जीरो वन हो जाएगा, यहाँ पर वन जीरो हो जाएगा, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, वन वन हो जाएगा, ठीक। और गेट का मतलब होता है, और गेट पहले बता चुके हैं कि if any one input is high, if any one input is high then output is high. यदि एक भी इनपुट हाई होगा तो और गेट का आउटपुट क्या होगा, हाई होगा। यहाँ पर क्या हो जाएगा, हाई हो जाएगा, यहाँ पर हाई हो जाएगा, यहाँ पर हाई हो जाएगा, और यहाँ पर दोनों इनपुट लो है तो और गेट का आउटपुट क्या होगा, जीरो होगा। और नॉर गेट का आउटपुट आपको फाइंड आउट करना। इसका मतलब स्टूडेंट और का क्या होगा, कॉम्प्लीमेंट होगा। तो जीरो दोगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, वन, ये जीरो, ये जीरो और ये जीरो हो जाएगा। इसका मतलब नॉर गेट का जो ट्रूथ टेबल होगा वो क्या हो जाएगा, वन जीरो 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 हो जाएगा स्टूडेंट। इसका मतलब है कि if any one input is high then output क्या होगा, लो होगा। देखिए if any one input is high then output is क्या होगा, लो होगा। जस्ट ये किसके तरफ बिहेव कर रहा है, जस्ट और गेट का अपोजिट की तरफ बिहेव कर रहा है। जिसमें और गेट में आउटपुट मिल रहा था उसमें आपका नॉर गेट में आउटपुट नहीं मिल रहा है, और जिसमें और गेट में नहीं मिल रहा था नॉर गेट में क्या हो रहा, मिल रहा है। तो ये आपका स्टूडेंट क्या हो गया, नॉर गेट हो गया। तो ये आपका क्या हो गया, नॉर गेट हो गया, ठीक है स्टूडेंट। नॉर गेट का ये आपका सिंबल है, ये आपका सिंबल है। तो सिंबल को स्टूडेंट आप इस तरह भी लिख सकते हो, इस तरह भी लिख सकते हो, इस तरह भी लिख सकते हो। तो ये जो सिंबल होगा ये भी क्या होगा, नॉर गेट का ही सिंबल होगा। आपका बुक में यदि इस तरह दिया जाए तो आप लिख लोगे y इक्वल टू क्या हो जाएगा, a प्लस बी का क्या हो जाएगा, एफ हो जाएगा। ये आपका क्या हो जाएगा स्टूडेंट, नॉर गेट का क्या हो जाएगा, ये आपका सिंबल हो जाएगा, ये आपका बुलियन एक्सप्रेशन हो जाएगा, ये आपका ट्रूथ टेबल हो जाएगा। तो आपका एग्जाम में पूछेगा कि नॉर गेट के बारे में डिटेल एक्सप्लेन करें तो आप इतना एक्सप्लेन कर देना है, ठीक है स्टूडेंट। अब आगे की ओर चलते हैं, आगे की ओर चलते हैं। नॉर गेट के बाद आपका दो टाइप्स का स्पेशल टाइप्स ऑफ गेट होता है। एक होता है आपका एक्स और गेट। क्या होता है स्टूडेंट, एक्स और गेट होता है। तो एक्स और गेट को कैसे लिखेंगे स्टूडेंट, पहले आप और लगा दो, पहले और लगा दो। ये क्या होता है, और होता है, लिख दिया। एक्स है तो एक्स का आधा भाग इस तरह लिखो, आधा भाग लिखो, करके लिखो, ऐसे करके लिखो, ऐसे करके लिखो, और आप इसको बोल दो ये आपका होगा एक्स और होगा। ये क्या होगा स्टूडेंट, एक्स और होगा। और इसका आउटपुट जो होगा क्या हो जाएगा, ए कैप बी और क्या हो जाएगा, ए और क्या हो जाएगा, बी कैप हो जाएगा, ठीक है स्टूडेंट।
तो स्टूडेंट यहाँ पर ए लिखते हैं और यहाँ पर यदि बी लिखते हैं और यहाँ पर यदि हम लोग वाई लिखते हैं तो आपका क्या हो जाएगा, जब यहाँ पर जीरो देंगे, यहाँ पर जीरो देंगे, यहाँ पर जीरो देंगे, यहाँ पर वन देंगे, यहाँ पर वन देंगे, यहाँ पर जीरो देंगे, वन वन देंगे, जब जीरो जीरो देंगे तो स्टूडेंट क्या होगा, एक्स और गेट में क्या होता है, जीरो होता है, ये वन होता है, वन होता है, ये क्या होता है, जीरो। तो स्टूडेंट इसको याद रखना है, ये आपका एक्स और गेट का सिंबल है, ये आपका क्या है, बुलियन एक्सप्रेशन है और ये आपका क्या है, ट्रुथ टेबल है, ठीक है। तो आप सिंपल भाषा में बोलो, if both input are different, यदि दोनों इनपुट डिफर होगा तो आउटपुट मिलेगा, और यदि दोनों इनपुट सेम रहेगा तो आपको आउटपुट नहीं मिलेगा। तो इसको क्या बोलते हैं, एक्स और गेट बोलते हैं स्टूडेंट। अब यदि हम लोग को पूछे कि X NOR gate, X NOR gate का यदि आपसे पूछे तो कैसे करना है स्टूडेंट, तो आपको इस तरह पहले नॉर बना लेना है, ठीक है। नॉर तो आपको सिखा चुके हैं स्टूडेंट अभी, ये नॉर है और एक्स का आधा भाग लेना है तो ये हो जाएगा आपका एक्स नॉर गेट, ये आपका ए और स्टूडेंट ये आपका बी हो जाएगा, ये आपका वाई इक्वल टू क्या हो जाएगा बी और क्या हो जाएगा ए कैप, क्या हो जाएगा ई कैप हो जाएगा। आपको लिखना है student truth table, truth table यदि ट्रुथ टेबल बनाना है ये लिखिए, यहाँ पर बी लिखिए। अब देखिए zero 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 one one zero one one. तो यहाँ पर स्टूडेंट जब दोनों इनपुट डिफरेंट होगा तब आपका आउटपुट क्या होगा, जीरो होगा, और जब दोनों इनपुट सेम रहेगा तभी जाके आपका आपका आउटपुट मिलेगा। तो जस्ट इसका क्या होगा, उल्टा होगा, इसका क्या होगा, उल्टा होगा। इसीलिए दोनों टेबल को हम आसपास बनाए हैं कि देखिए यहाँ पर जब जीरो जीरो दे रहे हैं तो जीरो मिल रहा, जीरो वन दे रहे हैं तो वन मिल रहा, वन जीरो दे रहे हैं तो वन मिल रहा, वन वन दे रहे हैं तो जीरो मिल रहा। और यहाँ पर देख रहे हैं जीरो जीरो दे रहे हैं तो वन मिल रहा है, और जीरो वन दे रहे हैं तो क्या हो रहा है, जीरो हो रहा, वन जीरो दे रहे हैं तो जीरो मिल रहा, वन वन दे रहे हैं तो वन मिल रहा। इसका मतलब exclusive OR gate is complement with the exclusive NOR gate, मतलब ये दोनों गेट आपस में क्या है, कॉम्प्लीमेंट की तरह काम करेंगे। तो आपको याद रखना है ये एक्स ऑर गेट है और वो एक्स नॉर गेट है, और ये आपका ट्रूथ टेबल है, ये आपका बुलियन एक्सप्रेशन है, ये आपका इसका बुलियन एक्सप्रेशन है। ए का कैप का मतलब स्टूडेंट क्या होगा, ए का कॉम्प्लीमेंट होगा। तो इतना आपको क्या करना है, याद रखना। अब बेसिकली स्टूडेंट्स हम अब समरी करते हैं, जितने पढ़ाए हैं उसको हम क्या करते हैं, समराइज करते हैं। समराइज करने से क्या होगा, आपको क्लियर हो जाएगा कि कैसे क्या चीज हो रहा है, ठीक है स्टूडेंट। तो लॉजिक गेट बेसिकली उस तरह के डिवाइस को बोलेंगे जिसमें लॉजिकली कुछ इनपुट देंगे, उसके कॉरस्पॉन्डिंग मेरे का आउटपुट मिलेगा, उसको क्या बोलेंगे, लॉजिक गेट बोलेंगे। लॉजिक गेट में जो आपका इनपुट होगा वो लॉजिकल होगा, या तो जीरो होगा या तो क्या होगा, वन होगा। जब जीरो देंगे तो हम बोलेंगे ऑफ है, जब वन देंगे तो बोलेंगे क्या है, ऑन है, ठीक है स्टूडेंट।
अब हम लोग लॉजिक गेट बेसिकली तीन टाइपों में बांटा गया है, डिवाइड किया गया है। एक होता है आपका बेसिक गेट, एक होता है आपका यूनिवर्सल गेट, एक होता है स्पेशल टाइप्स ऑफ गेट। आपसे पूछेगा कि how many types of basic gate, तो आपको बोलना है बेसिक गेट तीन तरह के होते हैं, एक होता है और गेट, एक होता है एंड गेट और एक क्या होता है not gate. How many types of universal gate, तो आपको बोलना है there are two types of universal gate, एक होता है नैंड गेट और एक क्या होता है NOR gate. How many types of special gate, तो आपको बोलना है स्पेशल गेट जो होता है वो दो तरह का होता है, एक्सक्लूसिव और और एक्सक्लूसिव नॉर होता है। यहाँ तक कोई भी दिक्कतदारी नहीं होनी चाहिए। अब बेसिकली हम लोग समझते हैं स्टूडेंट कि और गेट, और गेट का जो सिंबल होगा, तो और गेट का सिंबल क्या होगा, तो और गेट का जो सिंबल होगा, और गेट का जो सिंबल होगा, समरी करके बता रहे हैं स्टूडेंट, और गेट का जो सिंबल होगा ये क्या होगा, ये आपका जो होगा और गेट होगा, ये आपका क्या होगा और गेट होगा, ये क्या होगा और गेट होगा। उसके बाद यदि पूछे कि एंड गेट का सिंबल क्या होगा, स्टूडेंट्स आपको क्या करना है, एंड गेट का सिंबल को तरह लिख देना है। ये जो होगा वो आपका क्या हो जाएगा, एंड गेट का क्या हो जाएगा, सिंबल हो जाएगा। ये आपका आउटपुट होगा, ये आपका आउटपुट होगा। यदि आपसे पूछे स्टूडेंट नॉट गेट का सिंबल क्या होगा, नॉट गेट का जो सिंबल होगा वो कुछ इस तरह करके होगा, ये ये देंगे तो मेरे को आउटपुट जो मिलेगा क्या मिलेगा स्टूडेंट, ए का कैप मिलेगा। यहाँ पर क्या मिलेगा, ए डॉट बी मिलेगा स्टूडेंट। यहाँ पर क्या मिलेगा, ए प्लस क्या मिलेगा, ठीक है, ये आपका नॉट गेट होगा, ठीक है स्टूडेंट। और यदि आपसे पूछे कि नैंड गेट का सिंबल क्या होगा, कुछ नहीं करना स्टूडेंट्स, आप ध्यान से समझोगे तो एक सेकंड में ये सब कंप्लीट हो जाएगा। नॉट एंड तो आपको पता है, एंड पर क्या बबल लगा देना है तो आपका क्या हो जाएगा, नैंड गेट हो जाएगा। और इसका आउटपुट का एक्सप्रेशन जो होगा, जो आप एंड गेट लिखो उसको लिखो और चुपचाप कंप्लीमेंट खींच दो। अब यदि नॉर गेट का पूछे तो कोई दिक्कत नहीं, और गेट तो जानते ही हो, और पहले बना लो, और बना लो, कोई दिक्कत वाला बात नहीं, और बना लिया। एन का मतलब नॉट, यहाँ पर नॉट का बबल लगा दो, यहाँ पर क्या लिखो और बी लिखो। स्टूडेंट और गेट का तो जानवे करते हो, ए प्लस क्या होता है बी होता है, बट नॉर गेट है तो कॉम्प्लीमेंट लगा दो, ठीक है। उसके बाद क्या होगा स्टूडेंट, एक्सॉर गेट होगा। एक्सॉर गेट तो और गेट बना लो फट से। और गेट क्या होता है, ये और गेट होता है। और गेट एक्स, एक्स का आधा पार्ट लेना है, यहाँ पर ए और बी इनपुट और बी इनपुट, ठीक है स्टूडेंट। और यहाँ पर लिखना है ए बी का कैप, और क्या लिखना है ए और बी, और यहाँ ए कैप लिख देना। ये आपका क्या हो जाएगा, आउटपुट हो जाएगा। ये आपका स्टूडेंट क्या हो जाएगा, आउटपुट हो जाएगा। और यदि स्टूडेंट एक्स नॉर पूछे, एक्स नॉर पूछे तो कुछ नहीं करना, नॉर बनाओ फटाक से, नॉर बनाओ फटाक से, ये आपका नॉर हो गया, ठीक है। ऐसे खींचो, ऐसे खींचो, ऐसे खींचो, ये आपका ए हो जाएगा, ये आपका बी हो जाएगा। स्टूडेंट कुछ नहीं करना, ए बी लिख देना है, और यहाँ पर क्या करना है, ए का भी कॉम्प्लीमेंट खींचना है और बी का भी कॉम्प्लीमेंट खींचना है। ये आपका क्या हो जाएगा, नॉर गेट का हो जाएगा। तो कितने तरह के गेट हो गया देखिए, तो सब मिलाएंगे तो एक हो गया, ये दूसरा हो गया स्टूडेंट्स, ये आपका क्या हो गया, तीसरा हो गया, ये आपका फोर्थ हो गया, ये आपका क्या हो गया, फाइव हो गया, ये आपका सिक्स हो गया, और आपका ये क्या हो गया, सेवन हो गया। स्टूडेंट आपसे पूछेगा कि और गेट का सिंबल क्या है, तो टिक आउट कर दोगे। एंड गेट का सिंबल क्या है, टिक आउट कर दोगे। नॉट गेट का सिंबल क्या है, टिक आउट कर दोगे। नैंड गेट का सिंबल क्या है, तो नैंड गेट का भी सिंबल को क्या कर सकते हो आप, आराम से टिक आउट कर सकते हो। नॉर गेट का सिंबल क्या होगा, बना दोगे। एक्सक्लूसिव और गेट का सिंबल क्या होगा, ये होगा। एक्सक्लूसिव नॉर गेट का सिंबल क्या होगा, ये होगा। और गेट का बुलियन फंक्शन क्या होगा, ए प्लस बी होगा। एंड गेट का ए बी होगा, मतलब ए इंटू बी होगा। नॉट गेट का ए का कॉम्प्लीमेंट होगा। नैंड गेट का ए इंटू बी का होल कॉम्प्लीमेंट होगा। नॉर गेट का ए प्लस बी का होल कॉम्प्लीमेंट होगा। एक्सक्लूसिव और गेट का ए इंटू बी का complement plus A complement into क्या होगा, बी होगा। और एक्सक्लूसिव नॉर का क्या होगा student, A into B plus A complement with the B complement होगा। तो ये वाला आपका हो गया। अब आपका ट्रूथ टेबल में जाना है स्टूडेंट। ट्रूथ टेबल कुछ नहीं है, एक सेकंड में आपका बन जाएगा। यहाँ पर ए लिखिए, यहाँ पर क्या लिखिए, बी लिखिए, ठीक है। ऐसे खींचिए, ऐसे खींचिए, ऐसे खींचिए, यहाँ पर लिखिए और, ठीक है, ऐसे बनाइए। और इसके बाद इसको खींचिए, ये आपका क्या हो जाएगा, एंड हो जाएगा। इसको खींचिए, ये आपका नॉर हो जाएगा। ऐसे खींचिए, ये स्टूडेंट क्या हो जाएगा, नैंड हो जाएगा। ऐसे खींचिए, एक्स और हो जाएगा। ऐसे खींचिए, एक्स क्या हो जाएगा, नॉर हो जाएगा, ठीक है स्टूडेंट। एक सेकेंड में इसको बना देते हैं, ठीक है। यदि यहाँ पर जीरो जीरो देंगे, यहाँ पर क्या देंगे, जीरो वन देंगे, यहाँ पर जीरो वन जीरो देंगे, यहाँ पर वन वन देंगे। और गेट है, if any one input is high then output is high. और गेट में तो ये वन हो जाएगा, ये वन हो जाएगा, ये वन हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा। एंड गेट में क्या होता है, बोथ इनपुट हाई रहेगा तभी जाके आउटपुट मिलेगा, बाद बाकी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। नॉट गेट क्या होता है, और गेट का कॉम्प्लीमेंट होता है तो यहाँ पर वन होगा, अब बाद बाकी सब क्या हो जाएगा आपका स्टूडेंट जीरो हो जाएगा। नैंड गेट लिखना है तो एंड का जस्ट उल्टा कर दो, तो यहाँ पर वन हो जाएगा, फिर क्या होगा, यहाँ पर वन हो जाएगा, यहाँ पर वन हो जाएगा, और यहाँ पर क्या हो जाएगा स्टूडेंट। अब अब देखिए एक्सक्लूसिव और गेट, जब दोनों इनपुट क्या रहेगा, डिफर रहेगा तभी जाके आउटपुट हाई होगा, अदरवाइज लो होगा। तो यहाँ पर जीरो होगा, यहाँ पर वन होगा, यहाँ पर वन होगा, यहाँ पर जीरो। एक्स नॉर में क्या होगा, दोनों इनपुट सेम रहेगा तभी जाके आउटपुट मिलेगा। तो ये वन होगा, वन होगा, ये जीरो होगा, ये। इसका मतलब स्टूडेंट्स ये आपका क्या हो गया, इनपुट हो गया, ये आपका इनपुट हो गया, और ये आपका क्या हो गया, आउटपुट हो गया, आउटपुट हो गया, ये आपका क्या हो गया, आउटपुट हो गया। और गेट का आउटपुट पूछेगा इसको लिख देना है, एंड गेट का आउटपुट पूछना है इसको लिख देना है, नॉर गेट का आउटपुट पूछना है इसको लिख देना है, नैंड गेट का आउटपुट पूछेगा इसको लिख देना है, एक्सक्लूसिव और का आउटपुट पूछे इसको लिख देना है, एक्सक्लूसिव नॉर का आउटपुट पूछे इसको लिख देना है। मतलब आपका जो बेसिक कॉन्सेप्ट है यही है। इतना यदि जान जाते हो तो आपका लॉजिक गेट का कोई भी प्रॉब्लम कंपटीशन में पूछे तो आपका एक भी प्रॉब्लम छूटेगा नहीं। तो यहाँ तक आपको क्या करना है स्टूडेंट, कंप्लीट करके आना है। नेक्स्ट क्लास में हम लोग क्या करेंगे, कंटिन्यू करेंगे स्टूडेंट।
और आपको स्टूडेंट्स ये भी करना है कि यदि आप चैनल में नए आए हो तो चैनल को क्या करना है, लाइक भी करना है और सब्सक्राइब भी करना है, और ज़्यादा से ज़्यादा क्या करना है, शेयर भी करना है। और यदि कोई पॉइंट पर डाउट लगे तो आपको क्या करना है, कमेंट सेक्शन में लिख के बता देना है। नेक्स्ट क्लास में हम क्या करेंगे स्टूडेंट्स, उसको सॉर्ट आउट कर देंगे। Thank you student.